हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि plinth beem की हमें हाइट क्या रखनी चाहिए। क्योंकि होता क्या है कि जब हम plinth beem ki hight जो है सही लेवल पर नहीं देते हैं तो इससे एक तो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम लोगों को फेस करने मिलती है वो है सीलन की समस्या। और जो plinth beem है हमारे मकान को जो है बेस होता है, पूरे कॉलम को बांध कर रखता है और साथ में हमारे मकान को जो है नींव से ज़्यादा मजबूती देता है। तो अगर आप plinth beem को ढालते समय जो है अगर कुछ गलतियाँ करते हैं, हम आपको पूरी डिटेल देने वाले हैं कि इसमें कौन सा सरिया बांधना है, इसमें रिंग जो है वो आपको कैसे देने चाहिए, मतलब आपको पूरी डिटेल इस वीडियो में दी जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो plinth beem है उसका काम क्या होता है। तो देखिए, जो plinth beem है सबसे मेन काम तो उसका ये होता है कि आपके मकान का जो बेस स्ट्रक्चर एरिया होता है उसको मजबूती देने का, और साथ में ये जो सभी कॉलम होता है उसको प्रॉपर एक दूसरे से बांध कर रखता है। अब इसमें दूसरी बात ये आती है कि इसकी जो हाइट है वो किस लेवल पर देनी चाहिए। तो देखिए, होता क्या है कि अगर हम plinth beem ki hight जो है अगर ज़मीन लेवल पे देते हैं तो उसके ऊपर से हम जो है ब्रिक वर्क चालू करते हैं, और कई लोग ऐसे होते हैं कि जो उसमें डीपीसी देते हैं और कई लोग जो है डीपीसी नहीं भी देते हैं। तो अगर ऐसे केस में अगर आपने अपने plinth beem को ज़मीन लेवल पे दबा दिया है तो जब भी ईंट पानी पकड़ेगी तो उनके यहाँ जो सीलन की समस्या है वो आना चालू हो जाएगी। तो यहाँ पे बात ये आ जाती है कि जो plinth beem ki hight है वो कौन से लेवल पर देनी चाहिए। तो देखिए, सबसे इसका अच्छा तरीका ये है कि जो आपके रोड का लेवल होता है, यानी कि जहाँ भी आप मकान बना रहे हैं वहाँ आपके जो रोड का लेवल होता है, आपको अपने plinth beem की जो हाइट है रोड के लेवल से कम से कम डेढ़ से दो फीट ऊपर रखनी है, जिससे कि भविष्य में कभी भी सीलन की समस्या आपके मकान में ना हो। अब बात कर लेते हैं कि जो plinth beem है उसमें सरिये कौन से यूज़ करने चाहिए। अगर हम एक से दो मंजिल मकान बना रहे हैं और अगर आप जो है तीन से चार मंजिल तक मकान बनाते हैं तो उसके लिए आपको इसमें क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले बात तो ये, अगर आप plinth beem एक से दो मंजिल मकान के लिए देना चाहते हैं तो इसमें आपको क्या करना है कि जो सरिये हैं वो आपको 12 एम एम के यूज़ करने हैं, यानी कि चार सरिये आपको इसमें 12 एम एम के यूज़ करने हैं। अगर आप जो है कहीं कहीं केस में ऐसा भी होता है कि जो ऊपर की तरफ उसमें 12 एम एम के दो सरिये डाले जाते हैं और नीचे की तरफ जो है 12 एम एम के तीन सरिये डाले जाते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। तो आपको भी सेम यही काम करना है। और जो रिंग होते हैं, जो छल्ले होते हैं, वो आपको कम से कम पाँच इंच स्पेसिंग के दूर में बांधना चाहिए। साथ में इसमें आपको plinth beem को मजबूती देने के लिए एक बात का और ध्यान ये रखना है कि आपको क्या करना है कि ये देखना है कि जो plinth beem है उसमें ज़्यादा ओवरलैपिंग ना हो, यानी कि जो plinth beem के जो सरिये होते हैं वो आपके एक कॉलम से दूसरे कॉलम तक प्रॉपर लंबाई के होने चाहिए। आपको एक बात और ये ध्यान रखने की जब भी आप plinth beem की ढलाई करवाते हैं तो उसमें क्या होता है कि कई जगह आपको हनी कैम देखने मिल जाते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं।
तो ये काम नहीं होना चाहिए कि जहाँ पे ऐसे हनी कैम आपको देखने के लिए मिलते हैं वहाँ पे आपका plinth beem जो है कमज़ोर हो जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जब भी आप plinth beem की ढलाई करें आपको उसमें वाइब्रेटर ज़रूर से ज़रूर यूज़ करना है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।